आज की इस वीडियो में मैं बनाने जा रही हूँ pakora kadhi. Pakora kadhi बनाते समय हमें किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, ये भी इस वीडियो में मैं क्लियर करने वाली हूँ। सो वीडियो पे बने रहिए, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और ये रेसिपी बना के ज़रूर ट्राई कीजिए। सो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को करते हैं start. Tips number one, pakoda kadhi को आप कभी भी बनाएं तो बटर मिल्क से ना बनाएं, इसे बनाएं डायरेक्ट दही से। दही से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है और एक अलग सा गाढ़ा टेक्सचर आता है। तो सबसे पहले हम दही में मिलाएंगे हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, नमक और यहाँ पे आप लाल मिर्च भी डाल सकते हैं। मैंने कुंज की वजह से लाल मिर्च नहीं डाली क्योंकि बच्चे नहीं खाते हैं ना, फिर तो मज़ा नहीं आता। फिर इसमें मिलाएंगे हम बेसन। बेसन को अच्छे से इसमें पूरा फेंट लेंगे जिससे कि हमारी दही में भी कोई लम्स ना रह जाएं। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे पानी। तो सबसे पहले कढ़ाई रख ली है, कढ़ाई में हम डायरेक्ट डाल देंगे अपने इस दही के बैटर को। दही के बैटर को हम अच्छे से इसमें डालने के बाद हिला लेंगे, गैस की फ्लेम फुल रखेंगे। हमने इसमें बेसन डाला हुआ है तो फटने का कोई डर नहीं है। शुरुआत में थोड़ा हिला लीजिए, उसके बाद पकने के लिए छोड़ दीजिए। फिर हम पकौड़े का बैटर बनाएंगे। पकौड़े का बैटर बनाने के लिए बेसन में हल्दी, नमक, धनिया पाउडर, अमचूर पाउडर और रेड चिली पाउडर मैंने बहुत थोड़ा सा यूज़ किया। आप लोग अपनी स्वाद के अनुसार मसालों का यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल के इसका ना एक टाइट बैटर बनाएंगे।
टिप नंबर टू, इस बैटर में ना हमको मिलानी है टू स्पून दही। दही से ये बहुत ही ज़्यादा स्पॉन्ज बनते हैं ये पकौड़े। तो इसको दही को मिलाने के बाद अच्छे से इसे फेंट लें, दो से तीन मिनट आप जितना फेंटेंगे ये उतना ज़्यादा अच्छे बनेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एक साइड मेरी कढ़ी बन रही है और दूसरी साइड मैंने तेल गरम करने के लिए रख दिया है पकौड़ों के लिए। तो सबसे पहले अब हम पकौड़े तल लेते हैं। साथ ही साथ हम अपनी कढ़ी को भी चलाते रहेंगे यहाँ पे मीडियम फ्लेम में, और इसके बाद हम बना लेते हैं पकौड़े। यहाँ पे बना के तैयार कर लिए हैं मैंने पकौड़े। तो अब लगा लेते हैं हम कढ़ी में तड़का। तड़का लगाने के लिए हम सेम पैन में रखेंगे तेल और इसे गरम कर लेंगे। इसके बाद हमने यहाँ पे लिया धनिया, मेथी, अलसी, सौंफ, जीरा, लहसुन, प्याज और यहाँ पे लाल सूखी मिर्च। तो इन सबसे लगाएंगे हम तड़का। तेल गरम होते ही डालते रहिए।
तो यहाँ पे सभी चीज़ अच्छे से भुन चुके हैं हमारे। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे लहसुन। लहसुन को भी अच्छे से भूनने के बाद हम इसमें डाल देंगे यहाँ पे लाल सूखी मिर्च। अच्छे से इन सभी को हिला लेंगे। इस टाइम पे अब हम इसमें डाल देंगे एक कटा हुआ प्याज। प्याज को भी हम अच्छे से भून लेंगे। तो इस समय इसमें मिला लेंगे हम मसाले, जैसे कि हमने मिलाया है यहाँ पे रेड चिली पाउडर और आधा चम्मच हम इसमें डाल देंगे यहाँ पे गरम मसाला। तो यहाँ पे हमारी कढ़ी भी अच्छे से बन चुकी है, देख सकते हैं। तो अब हम इस कढ़ी को डाल देंगे तड़के में।
तो तड़का लगाने के बाद हम इसे दो से तीन मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे और फिर डाल देंगे हम इसमें जो हमने पकौड़े बना के तैयार किए थे। कढ़ी में जब हम पकौड़े डालेंगे ना तो इसे हम कम फ्लेम में पकने के लिए छोड़ देंगे चार से पाँच मिनट के लिए, जिससे कि जो हमारे पकौड़े हैं और भी सॉफ्ट हो जाएं। और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद इसमें आप कसूरी मेथी डाल सकते हैं और हरा धनिया डाल सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने पकौड़ा कढ़ी बना के तैयार कर ली है। आई होप आप लोगों को ये रेसिपी पसंद आई हो।